हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड देखेंगे इस वीडियो में। स्टेटमेंट रीड कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की एक बार क्या है। Determine the ratio in which the line 2x plus y minus 4 equal to 0 divides the line segment joining the point 2 comma minus 2 and 3 comma 7। तो रेशो फाइंड आउट करनी है बेटा हमने यहाँ पे। पॉइंट्स गिवन है हमें ए एंड बी के। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, मान लिया ये हमारे पॉइंट्स हैं, ए पॉइंट्स जो हैं वो क्या हैं टू कोमा माइनस टू और बी जो पॉइंट्स है वो क्या है थ्री कोमा सेवन। अब बेटा जहाँ पे रेशो गिवन नहीं होती है हमारी तो उसको रेशो को एज्यूम कर लेते हैं के रेशो वन। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, let the ratio between point A and B is K ratio one. I hope ये चीज़ आपको क्लियर है। अब यहाँ पे सेक्शन फॉर्मूले का यूज करना है बेटा। ये मान लिया क्या हमारा सी पॉइंट, तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ सी कैसे निकलेंगे हमारे, कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट सी कैसे निकलेंगे, इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, दिस मल्टीप्लाई दिस, मतलब के की मल्टीप्लाई थ्री से थ्री के प्लस वन की मल्टीप्लाई टू से प्लस टू, अपॉन में क्या होगी रेशो की एडिशन के प्लस वन। नेक्स्ट क्या होगी, के की मल्टीप्लाई वाई टू से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवन के, वन की मल्टीप्लाई वाई वन से तो माइनस का टू, अपॉन में क्या आ जाएगा बेटा के प्लस वन। तो यहाँ पे जो सी के कोऑर्डिनेट्स आ गए हमारे पास, क्या आ गया बेटा ये एक्स वन और यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स वन और वाई वन, ठीक है, एक्स वन वाई वन की वैल्यू आ गई हमारे पास। तो यहाँ पे बेटा अब देखते हैं हमारे पास क्या गिवन है, लाइन गिवन है हमें एक, दीज पॉइंट्स जो ये हैं, these points lies on the given line, given line. जो x और y की वैल्यूज आई है ये क्या है, हमें जो गिवन लाइन है उसके ऊपर क्या करेंगे बेटा, ये लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, इक्वेशन जो गिवन है वो क्या है, two x plus y minus four is equal to zero. X और वाई कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू यहाँ पे क्या कर देंगे, इस इक्वेशन में पुट कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया, टू इंटू एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, three k plus two by k plus one, plus में वाई की वैल्यू क्या है, सेवन के माइनस टू अपॉन में के प्लस वन और माइनस में फोर इक्वल टू जीरो। इसके अपॉन में क्या मान लेते हैं वन। तो इसका एलसीएम क्या आ गया बेटा, के प्लस वन, टू की अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा क्या हो गया सिक्स के, टू की टू से मल्टीप्लाई प्लस का फोर, प्लस में सेवन के माइनस में टू माइनस में के प्लस वन को वन से डिवाइड किया तो के प्लस वन और फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी minus four into k plus one is equal to zero. तो यहाँ पे बेटा क्या करेंगे हम, इसको सोल्व करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। Six k plus four plus seven k minus two minus का फोर के और माइनस में फोर अपॉन में k plus one equal to zero. K plus one को राइट हैंड साइड लेके जाएंगे तो जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं बेटा सिक्स के और सेवन के क्या हो गया हमारा थर्टीन के, थर्टीन के में से फोर के गया तो हमारे यहाँ पे क्या आ गया नाइन के, और फोर और फोर कैंसिल आउट तो माइनस टू बच गया इज इक्वल टू जीरो। तो नाइन के इज इक्वल टू क्या आ गया टू, और के इज इक्वल टू क्या आ गया हमारा टू बाई नाइन। और रेशो जो एज्यूम की थी हमने, क्या एज्यूम की थी के रेशो वन, तो के की जगह क्या पुट कर देंगे हम टू बाई नाइन, तो two by nine ratio one, तो नाइन की वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो रेशो जो आ गई वो क्या आ गई टू रेशो नाइन। तो this one is the ratio. तो यही हमने क्या करनी थी यहाँ पे फाइंड आउट करनी थी। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं, वो सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है, find a relation between x and y if x y one two seven zero are collinear. तो यहाँ पे क्या कहा है बेटा, हमें तीन पॉइंट्स गिवन है एक्स वाई वन टू और सेवन जीरो। ये तीनों पॉइंट्स क्या की कहे गए हैं बेटा, कोलिनियर गिवन है। कोलिनियर है तो तीन पॉइंट्स है तो बेटा ये क्या है, एक एज्यूम कर लेते हैं हम, एक ट्रायंगल फॉर्म कर रहे हैं ए बी सी। ए के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या है एक्स कोमा वाई, बी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या है वन कोमा टू, और सी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं सेवन कोमा जीरो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, let the vertices of triangle A B C, A के जो वर्टिसेज हैं वो क्या है एक्स कोमा वाई, बी के जो वर्टिसेज है बेटा वन कोमा टू और सी के जो वर्टिसेज हैं सेवन कोमा जीरो। अब बेटा यहाँ पे ट्रायंगल के वर्टिसेज क्यों एज्यूम किए मैंने, क्योंकि कोलिनियर फॉर्म करना है तो बेटा एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है हमारा जीरो। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, लिख भी देंगे if points are collinear then area of triangle is equal to क्या होगा जीरो। तो यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला लगा लेते हैं बेटा, क्या होगा, जो पॉइंट्स गिवन है वो क्या है A into X Y, B जो है वन कोमा टू और सी जो है सेवन कोमा जीरो। तो area of triangle A B C is equal to क्या हो जाएगा one by two into x into क्या हो जाएगा टू माइनस जीरो प्लस में यहाँ से क्या लेंगे एक्स टू कोऑर्डिनेट वन है तो जीरो माइनस वाई प्लस में यहाँ से कोऑर्डिनेट लेंगे एक्स थ्री सेवन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई माइनस टू।
तो यहाँ पे क्या आ गया, one by two into two की एक्स से multiply two x minus y plus में सेवन वाई माइनस में फोर्टीन इज इक्वल टू किसके होना चाहिए बेटा, जीरो के, क्योंकि एरिया ऑफ ट्रायंगल जीरो होगा तभी तीनों पॉइंट्स क्या होंगे हमारे, कोलिनियर होंगे। तो यहाँ से टू की मल्टीप्लाई जीरो से करेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो, यहाँ पे क्या बच गया two x, seven minus y करेंगे तो क्या हो गया प्लस का सिक्स वाई माइनस में fourteen equal to zero. Divide किससे कर देंगे, टू से, टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे x plus three y minus में seven equal to zero. This is the relation between x and y, this is the answer. I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो बेटा कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video and your love and support.